हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं office of the district and session जज पानीपत के द्वारा जो आपकी पीएन की वैकेंसी निकाली गई हैं उसका जो ऑफलाइन फॉर्म है वो आप कैसे भरोगे और इस उसके साथ आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, इन सभी पॉइंट्स के बारे में हम आगे वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशंस के बारे में आपको पता चल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी वैकेंसी डिटेल की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये the district and session जज पानीपत के द्वारा आपको एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है पीएन पोस्ट के लिए। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी जनरल कैटेगरी है उसमें सात वैकेंसीज दी गई हैं और ईएसएम जनरल कैटेगरी की इसमें एक वैकेंसी है और एससी की दो है, बीसीए की दो है और बीसीबी की इसमें एक वैकेंसी दी गई है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी सैलरी मिलेगी वो आपको सोलह हज़ार नौ सौ से तिरवंजा हज़ार पाँच सौ रुपये तक दी जा सकती है। तो दोस्तों, ये जो आपकी वैकेंसी है ये ग्रुप डी की वैकेंसी दी गई है। तो दोस्तों, इसके बाद बात करें इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इसमें आप आठवीं पास वाले और आपको नॉलेज होनी चाहिए हिंदी या पंजाबी की, तो वो इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करें इसकी एज लिमिट की, तो इसमें एज लिमिट आपको 18 साल से 42 साल तक दी गई है। तो दोस्तों, इसके बाद जो अपर एज लिमिट है उसमें आपको जो रिलैक्सेशन है S C S T O B C category की, वो हरियाणा गवर्नमेंट का जो इंस्ट्रक्शंस है उसके हिसाब से आपको दी जाएगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी लास्ट डेट की, तो इसकी लास्ट डेट इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस दी गई है। तो दोस्तों, आप इसे इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको क्या करना है कि आपको जो इसका फॉर्म है आगे मैं आपको बताऊंगा, उसे आप रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए इनका जो ये एड्रेस है the superintendent office of the district and session जज judicial court complex Panipat pin code तेरह इक्कीस जीरो तीन पर आपने सेंड करनी है। तो दोस्तों, जो आपका फॉर्म होगा उसके साथ आपने अपनी एक फ़ोटोग्राफ, लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ लगानी है और इसके साथ आपने attested copy of proof of date of birth और एजुकेशन सर्टिफिकेट, जैसे आपका आठवीं का सर्टिफिकेट है या फिर आपका S C S T O B C B C का जो सर्टिफिकेट है वो आपने इसके साथ अटैच करना है। तो दोस्तों, अगर वो आप अटैच नहीं करोगे तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्टेड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, अब बात करें इसका जो इंटरव्यू होगा आपका, इसमें आपका डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। तो जो उसका टाइम एंड डेट है वो इनकी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर टाइम टू टाइम आपको अपडेट कर दिया जाएगा वहाँ। तो जब आपका इसमें इंटरव्यू होगा तो उसमें आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ में लेकर जाने पड़ेंगे। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं इसका जो फॉर्म है उसे आप कैसे भरोगे। तो दोस्तों, ये इसका फॉर्म है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसका प्रिंट आउट निकाल कर इसे भर सकते हैं। तो दोस्तों, आगे मैं आपको बताता हूं कि आपने इसमें क्या-क्या भरना है।
तो दोस्तों ये इसका फॉर्म है जहाँ पर आपने सबसे पहले एक अपनी लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ यहाँ पर लगानी है। उसके बाद जो आपका नेम ऑफ the candidate है वहाँ पर आपने अपना नाम कैपिटल लेटर में लिखना है। तो दोस्तों जो भी आप नाम या अपनी इन्फॉर्मेशन भरें वो आप डॉक्यूमेंट्स के ऊपर से ही भरें। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट है वो है फादर एंड हस्बैंड नेम, तो आप वो यहाँ पर लिखोगे। उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, तो आप यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखोगे। उसके बाद आपका सेक्स मेल है तो वो मेल लिखोगे। उसके बाद आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आ जाएगी, तो वो आपने यहाँ पर मेंशन करनी है। तो दोस्तों इसके बाद जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो आपने हाउस नंबर या विलेज है, तहसील, वो आपने ब्लॉक है तो वो आपने सब यहाँ पर टाइप लिखना है। और आपने इसके बाद अपना पिन कोड, एरिया का पिन कोड भी मेंशन करना है। तो दोस्तों इसके बाद आपने इसमें कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस लिखना है। जो अगर आपका सेम है तो आप सेम लिखोगे, अगर आपका अलग अलग है तो आपने अलग अलग इसमें यहाँ पर लिखना है। तो दोस्तों इसके बाद आपकी कैटेगरी आ जाएगी, यहाँ पर आपकी जनरल है, बी सी ए है या बी सी बी है, वो आप यहाँ पर लिखोगे। उसके बाद आपकी नेशनैलिटी आ जाएगी, इंडियन आ जाएगी। तो दोस्तों इसके बाद जो आपका करंट में मोबाइल नंबर यूज़ हो रहा है वो आपने यहाँ पर लिखना है। और इस अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। उसके बाद आपने यहाँ पर अपने सिग्नेचर करने हैं। तो दोस्तों ये इसका कंप्लीट फॉर्म है जो आपने भरकर सेंड करना है। तो दोस्तों इसके बाद जो आपने इसके साथ डॉक्यूमेंट लगाने हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों इसके साथ जो आपका डॉक्यूमेंट लगेंगे उसमें आपका एक तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ आपने लेटेस्ट लगानी है। उसके बाद आपकी अटेस्टेड कॉपीज़ लगानी है डेट ऑफ बर्थ प्रूफ की। उसके बाद आपका जो एजुकेशन सर्टिफिकेट है वो आपने उसकी एक फ़ोटो स्टेट कॉपी लगानी है। उसके बाद आपका अगर रिलेवेंट डॉक्यूमेंट अगर कोई आपका जैसे एस सी एस टी या ओ बी सी का कोई सर्टिफिकेट है तो वो भी आप इसके साथ लगा सकते हो। तो दोस्तों ये सब लगाने के बाद आपने इसे रजिस्टर्ड पोस्ट के ज़रिए इनका जो एड्रेस है the superintendent office of the district and session जज judicial court complex Panipat pin code तेरह इक्कीस जीरो तीन पर आपने इसे रजिस्टर्ड पोस्ट के ज़रिए आपने इसे सेंड करना है। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं, या फिर आपको इसमें मोबाइल नंबर दिया गया है, आप इस पर कॉल कर कर भी इसके बारे में जानकारी ले सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।